क्या एक्स बॉइफ्रेंड से बदला लेने के लिए दिल जली काटरीना ने बनाया है हश-हश वैडिंग प्लैन? क्या रनबीर का दिल जलाने के लिए ही विकी संग काटरीना करेंगी आलिया से पहले अपनी शादी का एलान? जी हाँ, इन दिनों केटरीना कैफ और विकी काशल अपनी शादी की खबरों की वज़े से सुर्खियां बटो रहे हैं बीते कुछ दिनों से लगातार केटरीना और उनके रूमर्ड बॉइफरेंड विकी काशल की सगाई, रोके और शादी की खबरे सोचल मीडिया पर आग की तरह फैल रही है भले ही केटरीना और विकी काशल ने अभी तक अपने प्यार का ओफिशली अनांस्मेंट नहीं किया है लेकिन इनके लव स्टोरी बॉलिविट का ओपन लव सिक्रिट है दोनों के दिल में इश्की जो आग लगी है उसका धुआ लोगों की निगाहों से छिपा नहीं है कुछ समय पहले ही दोनों की सगाई की खबरे सोचल मीडिया पर वाइरल हुई थी जिसके बाद अपनी फिल्म के प्रमोशन के दोरान विकी कॉशल ने भी कनफेश्ट किया था कि वो सही वक्त आने पर जल्द ही सकाई कर सकते हैं और आप खबरे हैं कि काट्रीना कैफ और विकी कॉशल ने अपनी शादी के तयारियां भी शिरू कर दी है रिपोर्ट्स के अकाडिंग विकी कॉशल और काट्रीना कैफ इस साल के दिसमबर तक शादी के बंधन में बंधने की प्लाइनिंग कर रहे हैं विकी कॉशल और कैट्रीना की शादी की ये खबरे जंगल की आग की तरह पहल रही है इनके फैंस बेस सब्री से इनकी शादी की ओफिशल कंफरमेशन का इंतजार कर रहे हैं वहीं गॉसिप्स के गलियारों में ये चर्चा भी तेज हो गई है कि विकी कॉशल के साथ हश-हश वैडिंग प्लान काट्रीना ने अपने एक्स बॉयफ्रेंड रन्बीर कपूर का दिल जलाने के लिए ही बनाया है अब ये तो सब जानते हैं कि काट्रीना कैफ के मिस्टर एक्स रन्बीर कपूर इन दिनों आलिया भाट को डेट कर रहे हैं खबरे हैं कि रन्बीर और आलिया के परिवार में इनकी शादी की तयानिया भी जोरो पर हैं रिन्बीर और आलिया इस साल दिसम्बर के आखरी में या फिर अगले साल की शिरुवात में शादी कर सकते हैं। वहीं कट्रीना ने विकी के साथ शादी करने के लिए दिसम्बर के पहले हफ़ते को फाइनल किया है। अब कहने वाले कह रहे हैं कि इससे पहले रनबीर आलिया के साथ साथ फेरे लेकर उन्हें मिसिस कपूर बनाएं उससे पहले ही केटरीना विकी कौशल के साथ शादी करके मिसिस कौशल बनना चाती है रंबीर का घर बसने से पहले दिलजली कैटरीना अपना घर बसाना चाहती है वैसे ये बात भी किसी से छिपी नहीं है कि लंबे वक्त से कैटरीना दिलहन्या बनने का सपना देख रही है पहले सलमान खान और फिर रनबीर कपूर के साथ उनका इश्क अधूरा रहे गया जिसके बाद उनकी जिन्दगी में विकी कोशल की एंट्री हुई थी बीते दो साल से विकी कोशल और काट्रीना मीडिया की निगाहों से छिप छिप कर इश्क फरमा रहे थे लेकिन अब जाकर केट्रीना और विकी कोशल ने अपने रिष्टे को शादी का नाम देने का फैसला कर लिया है